नवरात्रों के मद्द नजर नैना देवी में जलाप्रशासन और मंदिर न्यास की मेला प्रबंधों को लेकर एक एहम बैठक आयुजेत की गई जलाप्रश बिलासपुर राजेश्वर गोईल ने इस बैठक की अध्यक्षता की और इस दोरान कई महत्यों पूर्ण निर्णे भी लिये गए बैठक के दोरान निर्णे लिया गया कि विश्विख्यात शक्ति पीट श्री नैना देवी में इस बार मेली के दोरान भिक्षा वृति पर पूर्ण प्रतिबंध लगाया जाएगा और भिखारियों को काला वाला टोबा से आगे नहीं आने दिया जाएगा विश्विख्यात शक्ति पीट श्री नैना देवी में नवरात्रों के दोरान श्रधालों की सुरक्षा और सुविधा का पूरा ध्यान रखा जाएगा इस बार एक और एहम फैसला लिया गया है जिसके तहट श्रधालों को लाइनों में LED के माध्यम से भी माता के दर्शन होते रहेंगे इसके लिए मंदिर न्यास और जिला प्रशासन ने पुरी तरह से प्रारूप तैयार कर लिया है ये बात उपायूक्त बिलासपूर राजेश्वर गोयल ने पत्रकारों से बातचीत के दोरान कही इसे पहले मंदिर न्यास के भवन मात्र आंचल में जिला प्रशासन वा मंदिर न्यास की मेला प्रवंधों को लेकर एक एहम बैठक संपन हुई जिसमें कई महतोपूर फैसले लिये गए इस बैठक की अध्यक्षता उपायूक्त बिलासपूर राजेश्वर गोयल ने की और इस बैठक में विशेश रूप से जिला पुलिस अधिक्षक साक्षी वर्मा भी मौजूद रही उपायूक्त राजेश्वर गोयल ने बताया की मेले के दौरान मंदिर न्यास और जिला परशासन बेहेतर सुविधाये प्रदान करने के लिए वचन बद है उन्होंने कहा की मेले के दौरान शद्धालूं की सुरक्षा और सुविधा का पूरा ध्यान रखा जाएगा उपायूक्त ने कहा की सुरक्षा की द्रिष्टी से मंदिर के अंदर कढ़ा प्रसाद और नारियल चड़ाने पर भी प्रतिबंध रहेगा उन्होंने कहा की मेले के दौरान शेत्र को 9 सेक्टरों में विभाजित किया जाएगा श्री नेना देवी जी में और इसमें जो भी हमारे समनित विभाग हैं उनके आला अदिकारी उसमें बैटक में उपस्ते थे और अभी पिछला अगस्त के महीने में जैसा बड़ा सफलता पुर्वक यहां पर जो श्रावन का जो है मेला उसका आयोजन किया गया उसमें जो को मदे नजर रखते हुए सभी का समाविश करते हुए आज बड़ी विस्ति चर्चा की गई और गत वर्षों की भांती इस बार भी जो है जो नवरात्रों के जो हमारे मेला होते हैं उसमें जो हमारे स्जेम श्री नैना देवी जी जो कि अध्यक्ष्मी हैं मंदिर दियास के वो मेला दिकारी के रूप में उनको न्यूप किया जाता है और जो हमारे तैसीलदा और जो मंदिर दिकारी हैं वो साहिग मेला दिकारी के रूप में उनको न्यूप किया जा रहा है उसके तरिक जो हमारे स्थानिये वो पुलिस अधिक्षक हैं वो मेला पुलिस अधिकारी के रूप करेंगे और मेला जो क्षेतर है इसको नौ सेक्टर में हर वर्ष की भांती हर मेला की भांती जो है विभाजित किया गया है जिसमें पांच सेक्टर मेंजिस्ट्रिट जो है वो ड्यूटि थेंगे सिटी चैनल के लिए बिलासपूर से कैमरामेन राज के साथ मुकेश गौतम की रिपोर्ट